तो दोस्तों यदि आपने भी SSC GD CONSTABLE 2024 में फॉर्म को अप्लाई किया है तो यहां पर आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं कि आपका एग्जाम सेंटर है वो कहां पड़ सकता है, किस तरीके से SSC GD CONSTABLE के एग्जाम सेंटर को डिवाइड किया जाएगा, यहां पर क्या पूरा प्रोसेस होता है और किस तरीके से आप अपना मनचाहा सेंटर प्राप्त कर सकते हैं। इसको लेकर कंप्लीट इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। बस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं talk with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जब भी आप SSC GD CONSTABLE के फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो यहां पर आपको एग्जाम सेंटर चूज करने के तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं और ये तीनों के तीनों जो एग्जाम सेंटर होते हैं ये आपको यहां पर फिल करना होता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप इनमें से किसी एक को ही फिल करें, आपको प्रेफरेंसेस देना पड़ता है कि सबसे पहले कौन सा एग्जाम सेंटर आपको मिलना चाहिए, सेकंड नंबर पर आपको कौन सा मिलना चाहिए या फिर थर्ड नंबर के लिए कौन सा एग्जाम सेंटर आप यहां पर रख सकते हैं। जैसे दोस्तों यहां पर देख सकते हैं, आपको अगर सेंटर फर्स्ट की बात की जाए तो जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर सभी रीजन के जितने भी सेंटर्स बने हैं जिस भी शहर में, वो सारे के सारे शहर के नाम आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगे। अब देखिए यहां पर जो आप सेंटर वगैरह चूज करते हैं तो वो सेंटर नहीं होते हैं, दरअसल वो सेंटर का सिटी होता है, यानी कि किस सिटी में आपका सेंटर पड़ना चाहिए और आप लेना चाहते हैं। तो देखिए दोस्तों जैसे आप सेंटर फर्स्ट के ऊपर क्लिक करते हो, जैसे दोस्तों यहां पर अभी मैं एग्जाम्पल के तौर पर अगर यहां पर कोई भी एक सेंटर का सिटी ले लेता हूं, जैसे अगर मैं आगरा ले लेता हूं तो चलिए मैं आगरा के ऊपर यहां क्लिक कर लेता हूं। आगरा देखिए जैसे हमने लिया तो देखिए फर्स्ट जो हमारा सिटी का प्रायोरिटी है इस एग्जाम सेंटर मिलने का, वो हमने यहां पर आगरा को फिल कर दिया है। दूसरा दोस्तों क्या है कि हम देखिए सबसे पहले तीनों इन सेंटर्स को चूज कर लेते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो देखिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि जैसे अगर आपने सेंटर फर्स्ट में आगरा सिटी को चूज किया हुआ है तो आगरा सिटी के अंदर जितने भी आयन डिजिटल जोन होंगे, जो इसका सेंटर होगा, जितने भी सेंटर बने होंगे, चाहे वो 50 हो चाहे वो 100 हो या फिर जितने भी सेंटर होंगे आगरा के अंदर, उसमें से कोई ना कोई सेंटर आपको एग्जाम के लिए अलॉट कर दिया जाएगा। और देखिए जो भी आप यहां पर सबसे पहले नंबर पर यानी कि फर्स्ट नंबर पर सिटी को चूज करते हैं, उस सिटी में आपके एग्जाम सेंटर मिलने के चांसेस जो होते हैं वो लगभग यहां पर 75% तक होते हैं। यानी कि जो भी अगर आप यहां पर पहली सिटी को फिल करेंगे एग्जाम सेंटर के लिए तो पहली सिटी में ही आपका एग्जाम सेंटर जो है वो आपको मिल जाएगा। इसके चांसेस जो होते हैं वो 75% से और लगभग 80% तक का चांस होता है पहले ही सिटी में आपके एग्जाम सेंटर पड़ने के। दूसरा दोस्तों यहां पर जैसे कि अगर आप सेंटर टू में आते हैं और सेंटर टू में अगर आप कोई भी क्लिक कर लेते हैं, जैसे मैं यहां पर प्रयागराज कर लेता हूं, तो देखिए होता क्या है कि अगर आप देरी से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं और आगरा सिटी के जो भी सेंटर्स वगैरह हैं वो सारे के सारे फिल हो चुके हैं यहां पर, उस कंडीशन में आपका जो यहां पर सेकंड नंबर का सेंटर नंबर होता है, यानी कि आपने अगर प्रयागराज सिटी को या फिर कोई भी आपका सेकंड नंबर पे चुना होता है जिस सिटी को, उसी सिटी में आपका जो एग्जाम सेंटर है वो पढ़ने के पूरे पूरे चांसेस आपको मिल जाते हैं। यानी कि जैसे कि 75 टू 80% चांसेस है आपका पहला जो आप प्रेफरेंसेस चूज करेंगे यहां पर सेंटर का, तो आपको पहला शहर में मिल जाएगा। उसके बाद यहां पर जो बचा हुआ 20% होता है, 20 से 25% चांसेस, उसमें से लगभग 20% जो चांस होता है वो चांस होता है कि आपको सेकंड जो सेंटर है सिटी में आपको मिलने का चांस बन जाता है। और बहुत ही कम चांस बनता है कि आपका जो सेंटर है जो आप यहां पर थर्ड सिटी को चूज करें वहां पर आपका पड़े। यानी कि जो आप यहां पर पहले सिटी को चूज करते हैं उसमें पूरा का पूरा चांस होता है आपका एग्जाम सेंटर पड़ने का। और अगर पहले में आपको नहीं मिल पाता है तो दूसरा जो आप यहां पर EXAM CITY चूज करते हैं वहां पर तो आपको सेंटर वगैरह मिल ही जाता है। अब देखिए दोस्तों, जो आपको बता देते हैं कि जो आपके जितने भी शहर के आयन डिजिटल जोन होते हैं वहां पर SSC GD CONSTABLE के एग्जाम्स ऑनलाइन बेस पर कराए जाते हैं। तो यहां पर क्या है कि इनकी संख्या बहुत कम देखी जाती है एक शहर के अंदर, एक सिटी के अंदर। तो यहां पर आपको जो आयन डिजिटल जोन है वहां पर ही आपके सेंटर दिए जाते हैं, क्योंकि बहुत सारा वहां पर कंप्यूटर भी होता है। और इसके अलावा दोस्तों क्या होता है कि वहां पर आपको ये सारी चीजें आसानी से मिल जाती हैं, क्योंकि ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड यहां पर आपको एग्जाम देखने के लिए मिल जाता है। तो जब भी आप SSC GD या फिर एसएससी का कोई भी फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहां पर आप ये प्रेफरेंसेस को देख लीजिएगा। पहला शहर आपको वही रखना है जहां पर आप रहते हैं और आप अपना एग्जाम सेंटर चाहते हैं SSC GD CONSTABLE का। अगर बाई चांस किसी कारण के बस आपने ये गलत तरीके से फिल कर दिया है और अब आप इसे चेंज भी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको बता दें कि जैसे SSC GD CONSTABLE का जो करेक्शन विंडो है वो यहां पर 4 जनवरी से 6 जनवरी के बीच रहने वाला है। तो करेक्शन विंडो में आसानी से आप अपने जो एग्जाम सेंटर है उनको करेक्ट कर सकते हैं, सिटी को करेक्ट कर सकते हैं। और यहां पर जो सिटी में आप एग्जाम सबसे ज्यादा प्रेफर कर चा-, करते हैं यानी कि चाहते हैं, उस सिटी को हमेशा आपने फर्स्ट नंबर पे फिल कर देना है। उम्मीद है दोस्तों कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही बेहतरीन जानकारी हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। अगर किसी प्रकार की कोई क्वेरी आपको आती है SSC GD CONSTABLE या फिर एसएससी की किसी भर्ती के रिगार्डिंग, तो कमेंट बॉक्स में आकर जल्दी से कमेंट करके हमसे जरूर पूछिए। हम आपको 24 घंटे के अंदर उसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे रिप्लाई के साथ में। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आज के वीडियो में मिलते हैं नए अपडेट के साथ में नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।